जापूर जापर मुख्या मंत्री बजनलाल शर्मा मौजूद है करनल राज्य वर्दन राठोड जी से आप मान्नी मुख्य मंत्री महोदे को पुष्प गुच्छ भेगतर उनका स्वागत करें अधिनान्दन करें कि पीसी केशन जी से अनुरूद करनल राज्य वर्दन राठोड जी को पुष्प गुच्छ भेट करें कि प्रिष्ण कोणाल शाशन सच्छ शिक्षा भेभाग आप से अनुरूद शी मदन दिलावर जी मान्यनी मंत्री शिक्षा पंजायती राज और संस्क्र शिक्षा भेभाग के क्रिष्ण कोणाल जी अनुरोद शिपीज सी किशन जी, आपसे अनुरोद शिक्के के विश्णु जी, राज्य मंत्री, कौशन नियोजन और उत्यमिता वेभाग, आपको पुश्बुकुच भीट करें हमारे बीच है शि जोगा राम पटेल जी, संसेदी कारिव मंत्री, आपका स्वाधत करें, शिपीज सी किशन जी, आपसे पुने अनुरोद पुमार पाल गौतम, आयुक्त, कौशन नियोजन और उत्यमिता वेभाग, आपसे अनुरोद, माननी मुख्य साचिव, राजस्तान शी सुधान श्पंत जी को ये पुश्बुकुच भेट करें पुमार पाल गौतम जी से ही पुने अनुरोद, शीमती शुब्रा से है आतरिक्त मुख्य साचिव, जीकित्सा और स्वास्त वेभाग, आपको कुश्बुकुच भेट कर, आपका स्वागत और अभिनान दन करें शी भुपेंद्र यादव, महाप्रबंधक, RSLTC, आपसे अनुरोद, शी हेमत कुमार गैरा, प्रमुकुच शाशन साचिव, कार्मिक वेभाग, आपका स्वागत और अभिनान दन निदेशक, प्राविधिक शेक्षा, शी एन के गुपता, आपसे अनुरोद, शी PC किशन, शाशन साचिव, कार्मिक वेभाग, आपका स्वागत करें, अभिनान दन करें और निदेशक, रोजगार सेवा निदेशाले, शी धर्म पाल मीना जी, आपसे अनुरोद, शी कुमार पाल गौतम, आयुक्त, सचिव, कौशन, युजन, और उक्तमिक वेभाग, आपको पुश्पगुच भेट करें, शी धर्म पाल मीना जी पुलों को हम विच्थाएं, कहां है हमारी वेसाथ, का टेम अगर हम उठा लेंगे आपकी रहा से, ये शुक्कामनाओं का प्रतिरूप बन रहे हैं, ये पुश्पगुच्छे, और किसी भी आयुजन को करना इतना आसान काम महीं होता है, छोटा साज फुरन महान आफ्ता क की उर्जब में बदल जाता है, शाशन सचिव, कौशन नियोजन और उद्विता वेभाग, शी पी सी के शन्जी से आग रहे, आप सभी का शापिक स्वागत करें और एक संशित जानकारी हम तक पहुंचाएं अ यहा रोजगार उतसब का समार बाम मुख्य मनत्री महद創य का तह दिल से मैं इसॉआगत करता हूं, जो कि इस महार्ज्यों का पठ्पूरा धाष पुरदा है, मैं स्वागत करता हूं, कर्णिल स्रीर्जबर्धन ळाटोर्ट, महनन यह मंत्री, कोशन रोजगार, सिख्छा विभाद मतंधिलावर साथ, माननिय राज्य मंत्री कोशल नियोजन धंग उध्यमिका विभाद केके विष्णुसाथ, माननिय मंत्री जोगारां पटेल विधी विभाद मुख्य सचिब राजस्थान स्री उतस सुदान स्पन्ध साथ, प्रमुख सासन सचिब आप सभी को तहदिल से स्वागत करता हूं इन दो हजार में से करीब 15,000 निजुक्ति पत्र पाचुके हैं और 5,000 जुबाओं को निजुक्ति पत्र प्रदान किया जाएगा यह समारो राज्यस्तर में तथा समस्त जिलास्तर में मानाये जा रहा है अन्तिम में मैं मेरा स्वागत उबधन करने के पहले आप लोगों को का समने दो स्लोक राख जाऊंगा मैं आसा करता हूं कि आप लोग इन दो स्लोकों में का इंडेप्ध अध्यान की जीएगा हमारे मुख्यमंत्री महोदय कार्मिकों को कर्मयोगी बोलकर के संबधीत करते हैं महाभारत में एक स्लोक हाए ओकृत्वा परसंतापम अगत्वा खला मंदिरम अनुस्रुचिया सतांग मारगम जाप स्वल्पम अपितद वहूं एक साथ्र पाइ्चा अगा डगर मारगम जार्प स्वल्पम एक स्वा स्वाद फैर्ट पर इंड एंड़ प्रणी च्यम्ट अव्या ग्स्ति अवीर्ट्रेश्ट्ट्ट्र मेश। तेस पंट्र दिए जानीव गुट विजान था पन डिस्क वंट लट चिप प्रुट इट मुंट इस थीघुपर अजिवर्य टुट टिस प्रुटर बेर्ट उन्मीट्वा है वेद्ट के वुट्ट प्रुट और्टिभ सुट्ट के अ लंफ प्रुट ट्रुट इन वे विड जाए हिंद्र, जाए भारब, जाए राजस्थान, थैंक यू. पूरी राजस्थान में अपने सपनों को साकार करने के लिए, अपने पंखों को उडान देने के लिए, और हम आपको फिर याग दिला दे, राजस्थान, हिंदुस्तान का एक मात्र ऐसा संभावित राज्जी है, जहां इस तरह का आयोजन, मानिनी मुख्य मंतरी महोदय की सं कल्पना के साथ आयोजीत हो रहा है, और कारिक्रम की साक्षी बन रहे हैं, आप सब हम सब अनुरूद करना चाहेंगे, मानिनी मुख्य सचेव राजस्थान, श्री सुधार्श क्वांत जी से, अपना उद्वोधन हमें प्रदान करें, मानिनी मुख्य सचेव महोदय के मानिय मुख्य मंत्री श्री भजनलाज शर्मा जी, मानिय मंत्री करनल राजवर्दन राठोर जी, मानिय मंत्री श्री मदन दिलावर जी, मानिय मंत्री श्री जोगाराम पतेल जी, मानिय मंत्री श्री केके विश्णोई जी, मेरे साथी अधिकारी आदर्निय शुबरा सिंग जी आदर्निय हिमंद गेरा जी आदर्निय किशन जी आदर्निय गौतम जी यहां उपस्तित आदर्निय सचिफगर्ण कुनाल जी यादव जी समस्त अन्य अधिकारीगर्ण और यहां जैपुर के सवागार से और सभी जिलों से वी सी के माध्यम से जुड़े हमारे सभी नव नियुक्त देवियों और सज्जनों सरप्रथम मैं आप सभी को बहुत बहुत बदाई देना चाहता हूं और राजिस्थान सरकार के परिवार में आप सब का स्वागत करता हूं है मेने पहले जब से मुक्यमंती जी ने कारिवार समाला है उनकी सरवोच प्राथमिक्ता ये रही है कि युवाओं को हम रोजगार ना सिर्फ दें बल्कि उसके बड़ोतरी करें नए एविन्यूस खुलें सरकार में भी और सरकार के बाहर भी सरकारी भागों में आप जानते हैं नियुक्तियां एक प्रक्रिया के तहत होती हैं परिक्षा होती है फिर इंटर्व्यूज होते हैं फिर रिजल्ट आते हैं लंभी प्रक्रिया होती है बीच में ऐसा माहल बन गया था आप सभी युवाज जो हैं जानते हैं परिक्षाओं की क्रेडिबिलिटी पर प्रश्ण चिन लग गया था एंटी मुख्यों मंत्री जी ने आते ही अपने जो पहले कुछ निर्णे बड़े निर्णे थे उसमें लिया और पिछले कुछ मैने से जो कारवाई हुई आप सबके सामने है आज वापिस इस प्रदेश के युवाओं का विश्वास सरकार की भरती प्रक्रिया है उस पर वापिस कायम हो गया है और आप। जो 20,000 से अधिक नियुक्तियां तो करी 25,000 हुई कुछ युआ किसी कारण से नहीं जोयन कर पाये कोई दूसरे नौक्रियों में चले गए कोई किसी और शेतर में चले गए दूसरे राजियों में चले गए कुछ विदेश चले गए लेकिन मुख्यमंत्री जी के मन में ये इच्छा थी कि जिस परिवार में आप अपने आगामी 30-45 साल तक सेवाद आपको देनी है वहाँ आपका सामुविक नीप से स्वागत किया जाए बीच में क्योंकि तीन मैंने चुनाव के आचार सहीता थी ये कारिक्रम नहीं हो पाया इसलिए पहला कारिक्रम हो रहा है तो इसमें निर्ने लिया गया कि जिनकी नियुक्ति अभी पिछले कुछ मेहनों में हुई हैं उनको भी इस कारिक्रम में ही एक साथ समिलित कर लेते हैं इसलिए ये सब पूरे राज में मिलाके संक्या 20,000 से अधिक हुई है राजसरकार में सेवाक करने का एक बहुत बड़ा म्हत्र है और न सिरफ आपके लिए एक लाइवलि हुड है बलकि बहुत अच्छा काम करने का अफसर है भूत कम लोगों को करोणों लोगों में से कुछी चुनिंदा लोगों को ये अफसर मिलता है चाहे आप राज्य सेवा में हमारे R.A.S. R.P.S. के अधिकारी भी आज यहां पर है चाहे आप राज्य सेवा में आए हूँ चाहे कनिश्पत पर आए हैं जिस भी स्तर पर आपका चैन हुआ है हर स्तर पर राज्य हित के लिए देश हित के लिए निष्ठा से इमांदारी से अ अवसर है और जब इस कारिक्रम की कलतना की जा रही थी तो मुक्रिमंतिजी ने का ये एक स्वक्ण था कि राजसरकार में आने वाले लोगों का स्वागत हो उनको महसूस हो उनको गर्भ हो कि हम इस राजसरकार के परिवार का हिस्सा बनने जा रहे हैं और अगले कई दश्कों तक हमें अपनी सेवा देनी है, क्या चीजों का ध्यान रखना है, किस प्रकार से हमें अपने को कंड़क्ट करना है, किस तरह से अच्छा काम करना है, सही रास्ते पे चलना है, अनुशासन रखना है, और ऐसा काम करना है, जिजब 35-40 साल बाद जब आप सेवा निवरित हों, और आप पीछे मुड़के देखें, आपको घर्व होना चाहिए, कि आपने जो काम किया स्वागत के लिए, अपने विभाद के लिए, अपने प्रदेश के लिए, देश के लिए, आपको और आपके परिवार को, आपके विभाद को आपके काम पर घर्व होना चाहिए, तो इ एक एक नव नियुक्त युवा युफ्ती को स्वेंट आपको इस परिवार में आपका स्वागत कर रहे हैं और इस उमीद के साथ कि आपका जब जो भी सेवा काल रहेगा वो अच्छे संसकारों पे अच्छे उद्देश्यों पे केंद्रित रहेगा गलत सीजों से हम लोग अ अच्छा काम करें इमांदारी से करें मेहनत से करें और प्रदेश के हिट में करें तो इसी यह कहते हुए अभी बहुत से माननी हैं वक्ता अभी शेश हैं मैं पुना सभी नव्यूक्त युवतियों को यूकों को बहुत-बहुत शुब कामनाई प्रिश्ट करता हूं और आ जाने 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 और योग्य होने की एक महर होती है जो महर आपके साथ लगी है माननी ये राज्य मंत्री उत्योग और वानिज, योवा मामले और खेल, कौशन योजन विभाग और उत्यनित्ता, नीती निर्धारन विभाग्षी केके विश्णोई जी अपना उत्बोधन प्रदान करें भारत माता की भारत माता की आज मुख्यमंत्री रोजगार उच्छव खुद में ये नाम पूरा है मैं दन्यवाद देता हूँ अधरनिय मुख्यमंत्री वजणलाज जी सर्मा साब को कि आज एक एथियाशिक शुरुवात राजस्थान प्रदेश से की है और आने वाली पीडी को जिस तरीके से वजणलाज जी के नेतरतु में एक नई दिशा मिल रही है एक नया उनको एक सिस सिस्टम दिया जा रहा है हर महीने इस दिशा के अंदर उत्सव के रूप में मनाया जाएगा आज के इस कारिक्रम मैं अधरनिया बदलाल जी अपना मार्क दर्शन देने के लिए अपने बीच में पतारे अधरनिया कैबिनेट मंत्री राजय बर्दन सिंग जी अधरनिया शुब्रामें यमन जी पीशी किशन जी कुमार पाल जी और यहां पर पदरेवे सभी अधिकारी गर्ण यूवाय यूवती माताय बैने और यहां पर पदरेवे सभी मेडिया के बंदों आज बहुती खुशी की बात है अभी आप और हम सब को याद है कि देश ने आजादी का अम्रत भाहुत्सव मनाया और आगे आने वाले दोजा सहतालिस का एक जो वीजन आदेने प्रधान मंत्री जीन अपने को विक्सित वारत संकल वियातरा के रूप में दिया उसी श्रंकला में विक्सित राजस्तान को ध्यान में रखते वे जो विश्व की आज हिंदुस्तानी ऐसा देश से जिसकी सबसे ज्यादा यूवा इस कारेक्रम में समयलित होने का अफसर पाया है अदर ने मुख्य मंत्री जी के नितरतों में जो एक नई दिशा दी गई है यह सदेव अविस्मर्णी है आज का दिन रहेगा कि मुख्य मंत्री जी ने आज इसकी एक शुरुवात करिए और हर महीने इस कारेक्रम को आगे आ के अधर भार को प्रदेश के यूवाय यूव यूतियों को दिया गया है इसकी शुरुआ तो आज कर दी गई है लेकिन सिर्फ यही नहीं हर मैने किस तरीके से कौसल कर विकास किया जा सके हिस LM ये भी हर जिला इस्तर पर वैवस्ता की गई है वहां से अलग लग यूवा यूगतियों के अंदर छुपे वे उनके योगिता को किस तरीके से बार लाग करके खुद का सेल्फ एनलैसिस करके अलग लग दिशा में अपना नौकरी भी कर सके अपना उध्योग भी कर सके इस दिशा के अंदर भी बहुत मजबूती से जब निड़ना लिए गये हैं आज मैं बदे देता हूं बदे लाग जी को उन्होंने समाज के हर वर्ग को ज्यान में र हर तरीके की जो पूरवरती सरकार के अंदर जो कमिया रही है जो हर तरीके की आप लोगों के बीच में जन्न आकरोश के यात्राओं के मारफत भारती जंदा पार्टी लेकर कि आई उन सभी चीजों को जो भारती जंदा पार्टी का संकल पत्र रहा उस संकल पत्र के मारफत उन्होंने एक एक चीज को अक्षर अक्षर पालन करके आज लगबख संकल पत्र की 45 परतिसे से अधिक सिर्फ मात्र इस कम समय 6 मिने के अंदर-अंदर मुख्यमंत्री जीन उन चीजों को जमीन पर उतारने का काम किया है आज मैं बदे देता हूं मुख्यमंत्री जी को कि इस नई शुरुवात विक्सित राजस्तान के नाम से जाने जाने वाला दिन रहेगा और आने वाले इस युवापीडि को भी मेरी तरफ से बहुत-बहुत बदाई है कि आज वो यहां पर इस कारेक्रम के अंदर जैपूर से लेकर के राजस्तान के अलग-अलग जिलों के अंदर इस कारेक्रम में संभिलित हुए है और हार्दिक आभार है मुख्यमंत्री जिगा फिर से मेरी तरफ से कि इसी तरीके से युवाओं को अपनी तरफ से उपार देते रहे चाए वो रोजगार का हो चाए वो कोशल विकास करके उनको एक नई दिशा और दशा प्रदेश की उन्रती के लिए विकास के लिए वो निरन पर इसी तरह से लगे रहेंगे ऐसी आसार उमीद के साथ मैं मैं मेरी वानी को विराम देता हूं और बहुत-बहुत शुब कामनाओं के साथ मैं मेरी वानी को विराम देता हूं बहुत-बहुत धन्यवाद जैहिंद जैभार। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद माननी मंत्री महदय शी केके विश्णोई जी और हमारे बीच है शी जोगा राम पटेल जी संसितिय कार्य मंत्री आपसे अनुरूत करना चाहेंगे अपना उद्वोधन हमें प्रदान करें माननी मंत्री महदय बारा नाता की आज के इस एतियाशिक और इस्ट्री में याद रखने जाने वाले बहुत ही मैटे आने वाले युवापीडी और वत्मान की युवापीडी के लिए मुख्यमत्री रोजकार उच्छु मिला हम सब राजस्तान परिवार के लिए हमारे इस्ट्री मुख्यमत्री जी का एक बहुत बड़ा तोपा है मैं मेरी और से आप सब की और से राजस्तान के परतेग जिले की और से युवाओं की और से आदिनी मुख्य मंदेजी का बहुत बहुत आभारवित करता हूँ कि आपने एक ऐसी सिरुवाद की है जो बविशे में हम सब करा जीवन सुरिक्षित हो लक्षित हो और हम सब अपने लक्षित को अराग बढ़े मेरी आप सबसे प्राता है कि एक बार जोड़तार ताले मजा के आदिनी मुख्य मंदेजी का बहुंद आफाद आदराने समान इत्मान हमारे वक्ता खूब है आदराने केबिनर मंतरी राजेवर्दन सिंग्जी साहब आदर आदराने केबिनर मंतरी मतरजी दिलावर साथ मेरे चोटे भाई आदरनी है केके विश्णोई साथ हमारे वरिष परसासने गतिकारी कान इस हबागार में बिराजमान पार्टी के सभी पदादीकारी कान और जिन को आज रोजगार का सुबह उसर में मिला है परमान मिल रहा है और मुक्यमत्री के हाथो से आपका सम्मान हो रहा है ऐसे सभी आपका भी बहुत-बहुत धन्यवाद मैं मेरा पूरा समय आप सब के लिए और आदरी मुक्यमत्री जी के लिए चोड़ता हूं कि वो अपनी बात मेरे समय को निकालते हुए आपके समझाए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद मैं जुपती एक चैन एक व्यक्ति का रोजगार नहीं है पूरे परिवार के लिए निर्नायक मोड भी होता है एक उत्सव का अवसर होता है और माननिये मंत्री मादेमिक शिक्षा और पंजायती राज और संस्कृत शिक्षा वेभाग राजस्तान सरकार की मदन दिलावर जी आ माता की मुख्य मंत्री रोजगार महत्सों में मंचस्त विराजित राजस्तान के इससी मुख्य मंत्री स्रिमान भजनलाजी शर्मा साहब मानने मंत्री गण मानने अधिकारी भाईयों और वहिनों और या उपस्थित सभी भाईयों और वहिनों और मित्रों आज का दिन हम सब के लिए खुशी का दिन है कि आज के इस दिन के लिए हमारे परिवाजनों ने और हम ने सपने सजोए थे हम लिख पढ़कर के अफसर बनेंगे तुम्चारी बनेंगे और राजस्तान की जनता की सेवा करेंगे आपका सपना साकार हुआ इसलिए आप सब लोगों को बधाय देता हूं और भगवान से प्रात्ना करता हूं कि आप आने वाले समय में सफलता के उच्छ सिकोग को चुछ आप यह और जैसी राजस्तान की जनता को आप से पेक्षा है उसमें आप खरें उत्रें क्योंकि बहुत निगाय आपके उपर है अग्यों देखना चाहती है जो नव अधिकारी कर्मचारी गण है वह किस प्रकार से हमारी सेवा करते हैं और किस प्रकार से अपने शाशन को चलाते हैं इसका इंजार आपका कर रहे हैं मुझे आशा है कि आप सब लोग अच्छा से अच्छा काम करके जनता की सेवा करें प्रसासल को ठीक प्रकार से चलाएगे तो मैं समझता हूं जो आपके लिए जनता ने सपना देखा है वह उनका सपना साकार होगा और आप सब जनता की अफेक शाम करें उतने इसके साथ आप सब को बढ़ाये देता हूं अपनी बात को समाप्त करता हूं नमस्कार जैहिंग धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद मानेनी शिक्षम मंत्री महोदै और मानेनी मंत्री उद्योग एवं वानेजी सुचना प्रद्योगी की और संचार, युवा ममले और खेल, कौशन नियोजन और उद्धिमेता, सैनिक कल्याण वेभाग करनल राज्य वर्दन राठ थ आपसे अनुरूद अपना उद्वोधन हमें प्रदान करें, माननी मंत्री महोदै ऐसे तो ये पूरा हॉल युवाओं से भरा है, लेकिन अभी तक ऐसी कोई गूंज नहीं उठी है, जिससे इन पत्थरों को बदा चले है, यह युवाओं विराजमान है, बोलिये भारत माता की, क्या इससे बहतर हो सकता है? बोले भारत माता की, आज का दिन बहुत खास है, इसलिए मैं चाहता था कि एक जोरदार नारा लगे भारत माता का, और खास इसलिए है, क्योंकि आपके जीवन में ये पल एक बार आया, आज आप सब को तक्रीबन 20,000 युवाओं को नियुक्ति पत्र दिया जा रहा है, और वो भी राजिस्तान के मुख्यमंत्री भजनलाल जी के हातों द्वारा दिया जा रहा है, ये बहुत खास बाद। दिन बहुत खास है, कि आज आपको नियुक्ति दी जा रही है, ये उस शरंखला के अंदर एक और कदम है, जो प्रधान मंत्री मोदी जी ने 22 अक्तूबर 2022 से शुरू करा, रोजगार के इस ऐसे इवेंट और्गनाईज करे गए, ऐसे बारा इवेंट होए, दोहजार बाइस अक्तूबर से लेकर, दोहजार चौबिस फरवरी तक, और उन बारा इवेंट्स के अंदर, देश के अंदर, सरकारी नौक्रियों के अंदर, आठ लाख नियुक्तिया दी गए. राजिस्थान के मुक्यमंत्री भजरलाज जी को बदाई देना चाहता हूँ कि प्रधान मंत्री मोदी जी का जो सपना है, उनका जो संकल्प है, कि हमारे युवाओं को और मजबूत करना है, उस श्रंखला में आपने एक मजबूत कदम होथाया, और एक बड़ी सभा करके, हमारे सभी युवाओं को इंस्पायर करने की भी बात करी और इनको न्यूकती पत्र देने की भी बात करी, मुझे याद है, आप ही कितर है, 15 दिसमबर 1990, जैसे आप विराजमान है, वैसे ही पासिंग आउट परेड, देरा दून में मैं भी बैठा था, परेड होई, आखरी राश्ट्र सबसे पहले, हर हालत में, हर खीमत, ये कसम हर सैनिक खाता है, हर सैनिक इस कसम को उठाता है, चाप सर हो या सिपाई हो, राश्ट्र सबसे पहले, उसके बाद मेरे साथी, मेरी चीम, और अंत में मैं खुद, आपको ये कसम उठानी चाहिए, अपने मन में ही सही, क्योंकि आपको बहुत बड़ी जिम्मेदारी मिली है, और ये आसानी से नहीं मिली है, नजाने किस तरह की परिशानिया आपने उठाई होगी, आपके मादा-पिता ने उठाई होगी, किस तरह की परिस्चितित्या रह होंगे उन सब को पार करके आप उन करोणों लोगों में से हैं जिने ये अफसर दिया जाला है कि राजिस्थान सरकार का हिस्सा बने अभी तक कई बार ऐसा लगता होगा कि यह सिस्टम ठीक नहीं है अब आप वो सिस्टम है अब पो सिस्टम है फिर आप आपको पहले लगता था कि सिस्टम ठीक नहीं है तो यह अफसर है उस सिस्टम को ठीक करने का आप जहां आपको जिम्मेदारी दी गई है वहाँ पे कुछ गलत हो रहा हो तो उसको सही करिए अगर आपको लगता है कि आपके दाइरे में वो नहीं है तो अपने उच्छ अधिक जिम्मेदारी की पोजेशन पर आए तब याद करके वो जो गलत चीश थी उसको दुरुस्त करें अपने इनिशेटिव होना चाहिए युवा है वैसे भी उर्जा है एक बदलाव की ताकत है कुछ सही करने की इच्छा है सबसे पहले तो अपने अपने साख्यों को समाली ज यह सारी आपकी जिम्मेदारी है आप ऐसी टीम बनाएए जो अपने लक्ष को पूरा कर सके जो लक्ष भारत को मजबूत करने का है प्रदान मंतरी मोदी जी ने लक्ष रखा है आज की तारीक में 20,000 नौजवानों को यहां पर नौकरी दी जा रही है सत्तर हजार नौकरिय इसी बात है सरकार के अलावा चाहे वो सेलफ एंप्लॉइमेंट हो चाहे वो प्राइवेट जॉब हो जिस तरह का बातवरन पूरे देश में बनाया जा रहा है हाइवेज बन रहे हैं पोर्ट बन रहे हैं डिजिकल इंफ्रस्ट्रॉक्टर खड़ा हो रहा है हर तरह से दु या आज निवेश करना चाहती है भारत के अंदर आपको ये सुब अफसर मिला है ये शुब अफसर आपको मिला है क्योंकि आप युवा हैं कि अमरित भारत के आजाद होने पर जो अमरित काल है उस पूरे अमरित काल के आप जिम्मेदार होंगे पूरे अमरित काल के अंदर आ आप नौजवान हैं जो ही भारत को बजबूत बना सकते हैं इसलिए मैं आपको एक बार फिर बदा ही देता हूँ शुबकामना ही देता हूँ बोलिए भारत माता की धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद माननी मंत्री महद है और आईए जिन पलों का इस सभागार में उपस्थेत कार्मिकों को इंतजार है लगब 20,000 कार्मिकों को न्यूप्ति दी जा चुकी है उनमें से चैनित 10 कार्मिकों को आज यहां न्यूप्ति पत्र प्रदान किये जा रहे हैं हम आपको बता दें कि पूरे राजस्थान में सभी विभागों से जिन कार्मिकों को नियुक्तिय मिली है उनका विवरन अभी हम आपको सामने लगे हुए बड़े स्क्रीन पर स्क्रोल के माध्यम से प्रदर्शन के साथ देख पाएंगे आयुक्त महोदय रिमोट का बटन मानमी मुख्य मंत्री महोदय से अनुरूद रिमोट का बटन दबा कर और इसे प्रदर्शित करें और आईए शुरूआत होती है इस स्क्रोल के माध्यम से हम लगातार देख रहे हैं आईए उन कार्मिकों को अब हम यहां एक के बाद एक आमंत्रित करते हैं सबसे कहले मोतिलाल गुर्जर पशुधन सहयर। सब का विवादन आप स्विकार करें जोरदार तालिओं से आप कि शुप कामनाई दीजिए और आप ने इससे पुरूर सेना में कारे रहत तु से आप ग्रामीन परिवेश्ट से आते हैं परिवाद की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं होने के बावजूद आपने लगन और कठिन मेहनत के साथ तैयारी कर इस परिक्षा में सफलता प्राप्त की और पशुदन सहायक की पज़पर आपकी नियुक्ति हुई है मोतिलाल गोंचर और आईए अगला नियुक्ति पत्र हम प्रदान कर रहे हैं कलपेश कुमार कला कलपेश कुमार कलाल समूह अनुदेशक आप भी क्रामीन परिवेश्टे आते हैं आपने पारिवारिक जिम्मेदारियों को निर्वहन करते हुए परिक्षा की तैयारी और सफलता प्राप्त की अपने आसपास के लोगों को जन साधारन को पौशल विकास और स्वरोजगार के लिए करना चाहते हैं इसक्रम में संजय कुमार कनिष्ट अनुदेशक आपने कठिन महनत और लगन के साथ परिक्षा की तैयारी की और सफलता प्राप्त की आप शिक्षा के क्षेत्र में विद्यार्थियों को गुणवत्ता पूर्ण शिक्षा प्रदान करना चाहते हैं संजय कुमार कनिष्ट अनुदेशक मूनिका कमर बेसिक कम्प्यूटर अनुदेशक मूनिका कमर आप इससे पूर्व कनिष्ट लिपिक पर कारियरत थी पिता के निधन के बाद पारिबारिक जिम्मेदारियों को सभालने के साथ सेल्फ स्टेडी और ओनलाइन कोचिंग से तैयारी की और सफलता प्राप्त की सुनीता बेसिक कम्प्यूटर अनुदेशक सुनीता आप परिवार की पहली सर्दस्य हैं जो राज की सेवा में आई हैं आप डिजिटल साक्षर्था को बढ़ाने में अपना योगदान देना चाहती हैं विज्या कमर बेसिक कम्प्यूटर अनुदेशक आप अपने परिवार की प्रेढ़ना से परिक्षा में आपने सफलता हासिल की हैं विज्या कमर पुल्दीप मीना बेसिक कम्प्यूटर अनुदेशक आप ग्रामीन परिवेश्ट से आते हैं 2019 से आप परिक्षा के तैयारी कर रहे हैं और समाज में जागरती लाना चाहते हैं मैं आपको ये अनुरोध कर दूँ कि बहुत सारी आपकी तालियां जो इनकी शुभकामनाओं का प्रतिलूख बनेगी भानु प्रताप से हैं तवर सहायक नगर नियोजग पिछले तीन साल से सेल्फ स्टेडी के माध्यम से तैयारी कर रहे हैं और परिवारिक जिन्मेदारियों को निभाते हुए आपने सफलता हासिल की है चित्राक्षी मीना सहायक नगर नियोजर चित्राक्षी मीना आपने अपने तैयारी कोचिंग और सेल्फ स्टेडी से की है शिक्षित परिवार की प्रस्ट भूमी से आती है उन्हीं की प्रेणा से आपने सफलता हासिल की है रोहित शर्मा लेब टेक्नीशन 2020 में परिक्षा की तैयारी आप 2020 से कर रहे हैं पहली बार राज की सेवा में प्रवेश कर रहे हैं राजस्थान को बहतर चिकित्सा सेवाएं देने के लिए आप अपना योगदान देना चाहते हैं रोहित शर्मा रेखा अश्वर लेप टेक्नीशन पहली बार राजकी सेवा में प्रवेश चिकित्सा सेवा के क्षेतर में आने की रुची आती शुरू से रही है दिमपल टेलर सहेक रेडियोग्राफर आप अपने परिवार की पहली सदस्य हैं जो राजकी सेवा में प्रवेश कर रही हैं मरीजों की सेवा करना चाहती है राजस्थान को अग्रिम बनाने में अपना योगदान देना चाहती है दिंपल टेलर सम्मान रहेंट कर रही है और पंकज से हैं साहेक रेडियोग्राफर राजकी सेवा में सुरक्षा का भाव आपकी प्रेड़ना का स्त्रोत रहा है पंकज से हैं साहेक रेडियोग्राफर पिंकी अध्यापिका लेवल टू पिंकी आप वर्ष 2021 से परिक्षा की तैयारी कर रही है शिक्षा के खेप्र में आपकी रुची शुरू से है अपने मन की बात माननी मुख्य मंत्री महोदेश से साजा करते हुए और इसक्रम में कविता मीना अध्यापिका लेबल टू कविता मीना आपने कठिन परिक्षम से परिक्षा में सफलता हासिल की है 2021 से परिक्षा के तैयारी कर रही है और अब अंत में सुरेंद्र कुमार शर्मा अध्यापक लेबल टू 2015 से सेल्फ स्टेडि से परिक्षा के तैयारी कर रहे है पुरोना काल में परिवार के आर्थे किस्तिती बिगणने के कारण आपका जुकाव सरकारी नौकरी के ओर हुआ इसके पहले आप निजी सेवाओं में कारिय रख थे धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद माने निये मुख्यमंत्री महोदैर और इस सभागार में बैठे हुए और पूरे राजस्थान से सभी जिलों में जो लोग इस आज के कारिक्रम से जोड़ रहे हैं हर कार्मिक हर शक्स से एक बार अनुरूद करना चाहेंगे अपने दूनों हाथों को उपर उठा कर पस्त अभिव्यति दे जोड़ तालियों के माध्यम से ये सम्मान हमारे पूरे राजस्थान के कार्मिकों का सम्मान ये तालिया बनेगी ना नियुस कार्मिकों के लेक्ष्यों कामनाओ का प्रतिरूद मंगल कामनाओ का आपके इन तालियों के लिए और माने निमुख्य मत्री जी आज दस नव चैने तार्मिकों जिने आज नियुक्ति पत्र मिले हैं और उनसे वर्चोल संभाद करेंगे उनसे सीधे संभाद की ताकत से प्रदेश के हर शेक्र में व्यावारिक और मेली का पत्थर शामिल बूने इन योजणाओं ने न सिर्फ आकार लिया है बलकि उनका प्रभावी और पूरी प्रतिवद्धता के साथ क्रियानवेन सुनिश्चित हुआ है मानने मुख्य मंत्री जी अब संभाद करेंगे हमारे काडमिकों से सबसे पहले तुम्हें यहां जो प्राजमन है क्योंकि आपका जो सम्माद होगा पूरे राजिस्थान में सुनेंगे आकांचत दुवे बहुत-बहुत सुपकामना आकांचत जी बहुत-बहुत धन्यवाद सर्ड अब बताईए कि थोड़ा सा अपने वारे में भी बताईए कि आपने किस तरह से मेहनत की आज आपको कैसा लग रहा है आपको क्या परिशानी आई और आव उन परिशानियों के बाद जो एक आपको तोफा मिलाए कैसा लगा तो थोड़ा सा अपने बारे में भी बताईए फिर एक बार संदेश भी दीजिए सभी को कि आपने जिस तरह से किया तो एक बार बताएं आप जी सर बहुत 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 धनिवाद सर प्रथम मैं मुख्यमंत्री महोदय और आप सभी का आभार वेक्त करना चाहती हूं कि आरेस दो होजार इकेस भड़ती परिक्षा का जब परिणाम आया था और उसके बाद शिग्र नियुक्ति देकर उसके बाद हमारा 21 परिक्षा में चटास्थान प्राप्त किया था और मुझे राजस्थान प्रशाशनिक सेवा का पद अवंटित हुआ है और सर आपने जैसा पूछा कि मैं कैसा महसूस कर रही हूं तो मैं काफी उतसाहित हूं सेलक्षन के बाद काफी कॉंफिडेंट फील कर रही हूं और जिस प्रशाशन को जिस एड्मिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को मैंने अभी तक बाहर से देखा था अब उसका हिस्सा बनकर काम करने का अवसर मिलने वाला है यह मेरे लिए बहुत ही गवर्वानविक करने वाला शन है और जैसा कि अभी आधर्णिय मंत्री महादे करनल राठो अधां आओच श्गरतल इस परिक्षा की तयारी मैंने अस सट दिव थे इंटेजीस में से इंटर्वियों को मैंने से यार किया था और इसमें मैं यूरा शूचन करना का ves और युवा साथियों के लिए मेरा संदेश यही है कि जितनी मेहनत जितने उत्साह के साथ हम परिक्षा की तैयारी करते हैं उससे से दुगने उत्साह के सासे में आने के बात तैयारी करें नियुमों को जाने परिपत्रों को पड़ें और सेवा में जितना accountability और integrity के साथ काम कर सकते हैं उतना अपना बैस्ट देने का प्रयाज करेंगे धन्यवाद सर्थ कि बहुत अच्छा कि यह बेद प्रकास गुर्जर कि बाड़े जी कर सेवा में यह इनका जिला है ठीक कि नमस्ते सर सर मेरा नाम विप्रकास गुर्जर है और मैं डीक जीले की नगर तेशील का निवासी हूं सर में आरेस बर्टी परक्षा के मादम से वानिच कर विवाग में रचैन हुआ है सर समसे पहले में मंच दान करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता है सर उसकी विवस्ता करने के लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद है सर सर में हमारे समस्त पांडर संब्स के वर से आपको शोर करना चाहता हूं कि आपका और प्रदानमत्री मोदी जी जीवाज उसंकल पहे 2047 को लेकर सर उसमें हमारे राइस्तान को अगरी राज कर राहे सर वह न वार्यर थे और उनकी प्रेड़ना स सभ्रद पर आने के लिए मीने तैयारी सुरू की और आप ने जिस सब्सक्राइब जनम दिन पर आपने मुझे अधिक यह तोफा दिया है इसके लिए आपके बहुत बहुत धन्यवाद सर ने इस मंच से अपने मातप का अंगार और उन सभी प्रियाजनों का धन्यवाद करना चाहता हूं जिन्होंने मुझे यहां तक पचाने में मदद किये सर्थ थेंकिव थेंक्यू सेखावत अधिक सभी अधिक सिंगार राजिस्थान पुलिस सेवा साइर नमस्कार मैं हेंबन सिंग सिखावत हूँ और मैं राजस्तान पुली सेवा का पर सिक्सु अधिकारी हूँ और मैं सिक्कर जिले के दातारामगर तेसल के गाउं पुली खाचरियावास का निवासी हूँ मैंने भूतपूर सेनिक वर्क के अंदर जो है राजस्तान पुली सेवा में मेरे चाहिनीत हूँ और मैं एक विशेश आपके संग्यान में लाना चाहता हूँ कि पहले भूतपूर सेनिकों को राजसेवा के लिए योगे नहीं माना जाता था तो पूरवर्ती भाजपा सरकार संग्यान में सत्रह चार दोजार अठार को उन्होंने एक अधिसुचना जाई करके हमें राजसेवा के लिए नियूमों में उन्होंने संस्वधन करके हमें योगे बनवाया और ये ये दूसरा बेच है जिसके अंदर हमें राजसेवा मिली है और मैं आपका विशेश तोर से उसके लिए धन्यवाद देना चाहता हूं कि आचार सहींता के जारी रहते वे आपने हमारे बेच को जो है जोइनिंग करवाई जो एक अबूत पूरा ये टिएसिक है ओ और सर मैं इस मंच के मादाम से मेरे गाउं कुलीकत चैनुवास कीन जाता हूं को धन्यवाद देना चाहता हूं मेरी परिवाजना होडना देना चाहता हूं जिसने मेरी पुरी तरहरे के गोरान मेरा साथ दिया और अज मैं इस पत्पे चेहनित हुआ तन्यवाद से बहुत अच्छा संकरलाल जी चौधरी IECDS संकरलाल जी है मेरा नाम संकरलाल चोधरी है मैं दूदू जीले का निवासी हूँ स्रीवान मेरा चैन मैला एंव बालविकास विबाग के तएद बालविकास प्रियोजना दिकारी के रूप में हुआ है मौदे आपके परियासों से अतीज सिग्र नियुक्ति मिली इसके लिए हम सभी नवचैनित युवाँ की ओड़ से आपका अर्दिकाबार मौदे मौदे हम आपको आस्वासन देते हैं कि हम सभी नवचैनित युवा नेतिकता के मारक पर चलते हुए राजस्तान के लिए उतकर्ष्ट कारी करेंगे दन्यवाद बहुत अच्छा बहुत अच्छा अब इसके के माध्धम से हमारे पीछ में जुड़े हैं आइ बाड मेर से पारुष्टी पालावाद नमस्ते सर्थ मैं डौक्टर पारुष्टी पालावाद हुए मैं राजके चिकिटसाले महाविद्याले बाड में मैं सहय कचारे पर अभी वर्दमार में कार्या थूँ सर मेरी और मेरी परिवार की जो इच्छा थी कि मैं एक जिकित से अधिकारी बनूँ और लोगों की सेवा करूँ उसके लिए मैं मानने आपका बहुत तहे दिल से शुक्रियादा करना जाती हूं कि आपने इतने कम समय में आचार साहिता होने के बावजूत भी हमें नियुक्ति प्रडान की सर मैं जैपूर की रहने वाली हूँ मेरी पढ़ाई मेरी पोस्ट ग्याजूरेशन सब को जैपूर से है फिर भी मैं बाढ़ मेरी जैसी जिससे पिछले इलाका माना जाता है वहां अकर अपनी सेवाएं दे रही हूँ तो मैं जो भी युवा हैं उनसे ये अनुरोद करना च सके और एक राजस्थान को निरोगी और स्वस्ट करने में पूरी हमारी कॉंट्रिब्यूशन कर सके तो सर धन्यवाद इसके लिए आपका मैं तही दिल से शुक्रियादा करना चाहूंगी और जित्ता हो सके मैं अपने आपको भरोसा दिलाती हूँ कि मैं जो सरकार की बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छा पारुशी जी बिकानेर धीपिन सिंग नाथाबत जी बिकानेर अच्छा अच्छा नमस्कार मेरा नाथाबत है RS 2021